हाई दोस्तों वेलकम बैक टू दे चैनल दोस्तों आज की वीडियो होने वाली है काफी अमेजिंग क्यूंकि आज हम आपके लिए लेकर आए हैं दस ऐसे यूस्टफुल गैजट्स जो आपके घर के साफ सफाई से लेकर आपके इंटरटेन्मेंट और इवन आपके रोज मरा के कामों को कर देंगे बेहतासान वेल तो फिर देखते रहिए वीडियो को विना स्किप के आखिर तक ताकि आपसे कोई भी गैजट मिस नहों पाएं चलिए तो फिर बढ़ते हैं आज की इस वीडियो की और सन शेडर दोस्तों जब भी हम लैप्टॉप्स को ओड़ोर में यूज करते हैं तो तब हमें वीजिबिलेटी में बहुत ही ज्यादा दिक्कत होती है सूरज की रोशनी की वज़े से तो इसलिए बनाया गया है सन शेडर को जो एक सिंबल सा फोल्डेबल कवर होता है जो करत सेडर ना सिर्फ आपकी लैप्टॉप की डिस्प्ले को धूप से बचाता है बलकि आपकी लैप्टॉप को ओवरीटिंग होने से भी प्रॉटेट करता है बात करें से यूज करने के तो इसे आप आसाइन से कुछ ही सेकेंड्स में अपने लैप्टॉप पर फिट कर सकते है और आसाइन से निकाल भी सकते हैं संशेडर बना हुआ है मजबूत मठीरियल से जो इसे बनाते हैं डूराइबिलेटि में बेस्ट तो अब अगर आपको करना है पबलिक प्लेसे में जैसे की पार्क्स, कैफेस या किसी भी जगह पर अपने प्राइविट काम तो आपके लि और इसमें आपको मिलता है कि वीडियो कॉल कैमरा जिसे आप बिजनेस मीटिंग्स, वरकिंग फ्रम होम और ओनलाइन टीचिंग में कर सकते हैं इस्तिमाल बात करें इसमें लगे कैमरा की तो इसमें लगा हुआ है 16 मेकापिक्सल वाला कैमरा वो भी सोनी सेंसर के साथ जो आ इसमें काफी कमाल का है ओवरॉल इसमें आप बोक्स, पेपर्स, मैकजीन, फोटोस और किसी भी आपज़ेट को कर सकते हैं स्कैन और दोस्तों अगर आप नाइट रेडिंग करते हैं तो इसमें आप कोई ग्रेडिंग लाइट भी देखने को मिलती है दोस्तों वैक्यूम क्लीनर्स मार्केट में आपको तरह तरह की देखने को मिलते हैं लेकिन उसमें एक दिक्कत जरूर होती है वो है उसका शॉर्ट लेंथ ओफ कौड मतलब जितना लंबा उसका कौड उतिने तक ही आप उसका यूज कर सकते हैं लेकिन इस ड्रीमी टेक के द्वारा डिजाइन किये गे टीट हटी वैक्यूम को आप जहां चाहे वहां क्लीनिंग में यूज कर सकते हैं क्यूंकि यह है कॉडलेस वैक्यूम क्लीनर्स वैक्यूम क्लीनर्स वित 90 मिनेट्स रन टाइम और इतना ही नहीं देड लाक आर्पीम हाई स्पीड मोडर्स जो डिस्पले पर दिये गे बटन से चूज कर आप मिंटों में सफाई का काम निप्टा सकते हैं और बात करें इसकी बिल्ड कॉलिटी कि तो यह वैक्यूम बहुत ही जबरदस्त मटीरियल का बना हुआ है जो लाइट वेट तो है ही लेकिन है काफी मजबूत फाइनली से माउं करते रहना चाहिए स्पेशेली सेलिंग फैन्स जिसे ओन करना हो या स्पीड को बढ़ाना हो तो हमें खुद ही स्विच के पास जाना होता है लेकिन अब नहीं क्योंकि अब इंडियन कंपनी आटम बग ने बना लिया है का इसा स्मार्ट फैन जिसे आप बैठे बैठे कर सक ब्लेट्स मिलते हैं वेल तो इसकी फिटिंग बिल्कुल किसे नॉर्मल सीलिंग फैन जैसे ही होती है खेर तो चलिए बात करते हैं इसकी फीचर्स के बारे में तो ये फैन आता है बील डीसी मोटर के साथ मतलब ब्रश लेस डीसी मोटर जो कम से कम ईवन ट्वेट की पावर कंजियूम करता है और ये आपके फोन से वाया गोरिला अप से होता है कंट्रोल साथ इसके रिमोट में मिलते हैं आपको कई सारे बटन जिसमें से अगर आप स्पीड पॉजिटिव को करेंगे प्रेस तो फैन की स्पीड होगी इंक्रीज वही स्पीड डेगटिव को प्रेस करना चाहते हैं तो आप यूज़ कर सकते हैं इस गूविस लाइट हैटसेट का क्यूंकि हैटसेट आपको हाई एंड 3D सिनेमा की सेयर कराने में कोई भी कॉम्प्रमाइज नहीं करता मतलब यह इतना एड़ोंस है कि बस इसे पहने की देरी जिसके बाद इसमें चल रहे सीन को आप बिल्कुल अपने सामने ही खड़े पाएंगे क्यूंकि फॉस्ट अफॉल तो इसका पीपी आई है अधर ब्रैंड से कही गुना ज्यादा भैतर साथ इसका वेट भी सिर्फ 200 ग्राम्स का होता है वेल तो इसमें आप स्ट्रीम कर सकते हैं मूवीज या गेम्स या किसी अब्जेक्ट्स आम शब्दों में कहें तो जो आपके स्मार्टफोन में चल रहा है वही आपको ये 3D में दिखाता है चाहे वो कोई एप ही क्यों ना हो या कोई फोटो खेर तो दोस्तों इसे आप अपने फोन से और निंटेंडो स्विच से और अपने स्मार्ट टीवी से भी कनेक्ट कर सकते हैं तो है ना है अमेजिंग दोस्तों मुझे तो काफी मस्त लगा आपको कैसा लगा नीचे कॉमेंट करके बताएं जरूर R2 Gear R2 Gear HWBC नामक कंपनी के दोरा इनवेंट किया हुआ 5-1 ओट्डोर कम्यूनिकेशन टूल है जो रखेगा आपको आपके सातियों के करीब टीम से अलग होने के बावजूद भी जिसे आपके जंगल में खोने के चांसस होते हैं बेहद ही कम वेल तो ये R2 Gear बिल्कुल किसी वौकी डोकी की तरह नजर आता है और काम बिल्कुल किसे स्मार्टफोन और वौकी डोकी की तरह ही करता है तो सिंपले अपने फोन से ब्लूटूथ के जरीये करिए R2 Gear को कनेट और रख दीजे अपने फोन को अपने बैक पैक में जिसके बाद सिंपली उस एलो बटन को प्रेस करके आप अपने दोस्तों से कम्यूनिकेशन कर सकते हैं और हाँ इसमें डिस्टन्स मैटर नहीं करती चाहे आपका दोस्ति कितना भी दूर की होना हो और इतना ही नहीं इसमें आप अपने मन पसंद गानों को भी सुन सकते हैं और ये R2 Gear 6 बटन के साथ आता है जो और डोर्स में यूज होते हैं जैसे LED लाइट और SOS बटन बात करें इसकी durability के तो इसकी durability इतने भैतर है के कुछ बोलो ही मत समझ गए ना आप वावा SSD दोस्तों वावा SSD दुनिया की fastest और most secure external storage SSD है जो आपको देगी एकदम बढ़िया result वैसे आपका सवाल ये होगा कि हम अपने data को pen drives में भी store कर सकते हैं फिर इसके क्या जरूवत है well pen drives और flash drive बहुत ही slow data transfer speed के साथ आते हैं लेकिन वावा SSD है एकदम super fast storage device जो की है 540 MB per second read and write speed और इसमें आपको एक fingerprint scanner भी देखने को मिलता है जो आपके data को रखता है एकदम safe और multi device capability के साथ आती है SSD दोस्तों इसमें अब 10 अलग अलग fingerprints को एक साथ कर सकते हैं save बात करें इसके design के तो ए SSD slim design के साथ matte finish के साथ आती है साथ ये है shock resistant मतलब अगर आपके हाथ से छूट कर गिर जाएं समीन पर तब भी से कोई फरक नहीं पड़ेगा overall देखें तो ए SSD gamers and videographers के लिए बलकि इसके साथ ये educational purpose से भी यूज होता है well to a dog की तरह दिखने वाला robot unassembled pieces के साथ आता है जैसे की puzzle pieces तो आपको simply उन्हें जोड देना होगा जिसके बाद ये आपके दिएगे commands को बिल्कुल किसी real pet की तरह ही करेगा follow पिछ इस तरह से खेर तो इसके चारो पेरो spring वाले mechanism पर काम करते हैं जिसे आसन से चल पाता है और दोड़ पाता है और खास बात तो ये है कि ये robot बहुत ही छोटे size में आता है और हाँ इसे use करने के लिए आपको coding की जानकारी होना जरूरी है Cardlax Airpots Washer Airpots जितने हमें काम आते हैं गाने सुनने के लिए उतना ही उनके साफ सफाई का भी धियान रखना होता है लेकिन आखिर कैसे चलिए हम आपको मिलवाते हैं कैसे gadget से जो आपकी Airpots को कर देगा कुछ ही मिन्टों में साफ मिलिए Cardlax Airpots Washer से जिसमें spinning brush, sponge और spray लगा होता है तो simply अपने Airpots को उसमें डालने से पहले आपको कुछ इस तरह से अपने Airpots के speaker सुवा ले हिस्से को साफ कर देना होगा और इसके बाद उस bucket में स्प्रे करिए और simply डाल दीजे अपने Airpots को उसमें जिसके बाद आपके Airpots चमकने लग जाएंगे कुछ इस तरह से और इसमें ना सिर्फ आप Airpots को ही साफ कर सकते हैं भलकि इसमें अब लगभग सभी Airpots को कर सकते हैं साफ तो अब रखे अपने Airpots और Airpots को साफ सुतरा इस Cardlax Washer के साथ वेल तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही था उम्मेद करते हैं कि आपको इवीडियो आई होगी पसंद और अगर आई ही चुकी है तो इससे लाइक और शेयर करना बिलकुल ना भूलें साथ ही हमें कमेंट करके बताएं कि आपको आज की इस वीडियो में सबसे कूल गैजट कौन सा लगा और आपने चैनल को तो सबस्क्राइब कर ही दिया होगा वेल तो फिर वीडियो को आखिर तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया हम फिर मिलते हैं आपको अगली वीडियो के साथ तब तक लिए गुड़ बाई